कंपाउंडर आके बैठा हुआ, किराने वाला आके बैठा हुआ, दूध वाला आके बैठा हुआ, न्यूज़पेपर वाला आके, बड़ी गुस्सा थी मेरे को जिंदगी में, मेरे को एक आक्रोश था कि पैसे कमाने हैं। मुझसे लोग पूछते हैं कि नायर साहब फॉर्मूला क्या है ये सक्सेस के पीछे, फॉर्मूला क्या है? सिंपल बात है, फॉर्मूला यही है, अगर जिंदगी बनानी है, नाम बनानी है, शोहरत कमानी है और अपनी चाहतों के हिसाब से जिंदगी जीनी है, जरूरतों के हिसाब से नहीं, तो कहानी है एक न्यूज़पेपर वेंडर की, turned part time accountant, turned you know full time salesman, turned India's biggest trainer and biggest inspirational speaker. मेरा नाम Santosh Nair है, born brought up in the city of Mumbai. मैंने अपना करियर चालू किया था एज ए न्यूज़पेपर वेंडर। घर घर में जाके मैं न्यूज़पेपर डालता था, फिर उसके बाद मैं कॉलेज में जाता था, दोपहर को अकाउंटेंट की नौकरी करता था और रात को ट्यूशन लेता था। इस तरह से ज़िंदगी बीत रही थी। तब स्वामीनाथन अय्यर एक दिन मिला, मेरा जो बचपन का यार है, उसने मुझसे पूछा करता क्या है। मैंने उसको कहानी सुनाई। उसने ये कहा कि ये जो न्यूज़पेपर का काम कर रहा है वो कुलकर्णी, अपना गली का कुलकर्णी पिछले 35 साल से कर रहा है और उसने कुछ बड़ा काम नहीं किया। मरने के पहले उसके पास एक you know एक मोटरसाइकिल खाली थी, एक स्कूटर खाली था। और जो ये जो तू अकाउंटेंट का नौकरी कर रहा है, चार सौ रुपये तेरे को मिल रहे हैं, कल वो पाँच सौ हो जाएगा, अगले साल वो छः सौ हो जाएगा, अगले साल वो सात सौ हो जाएगा। इस तरह से पैंतीस की तेरी जब उम्र होगी तो you will be at about you know three and half four thousand rupees. और ये जो ट्यूशन ले रहा है इसमें सौ रुपये मिल रहा है एक का, दूसरे का दो सौ रुपये मिल रहा है। इस तरह से जिंदगी में तू बड़ा आदमी नहीं बनेगा, ऐसा स्वामीनाथन अय्यर ने जब चेहरे पे देख के बोला, तब मैंने ठान लिया कि कुछ करना तो पड़ेगा। तब अय्यर से मैंने पूछा करना क्या, उसने कहा जिंदगी बनानी है, नाम बनानी है, शोहरत कमानी है, चाहत अपने you know अगर जिंदगी बनानी है, नाम बनानी है, शोहरत कमानी है और अपनी चाहतों के हिसाब से जिंदगी जीनी है, जरूरतों के हिसाब से नहीं, तो बन जाए एक सेल्समैन। मैंने बोला कि लेकिन मेरे को सेल्स के बारे में तो कुछ नहीं मालूम। उसने कहा कि अमिताभ को एक्टिंग करने के पहले एक्टिंग के बारे में नहीं मालूम था, किसी टेनिस प्लेयर को टेनिस खेलने के पहले उसको कुछ मालूम नहीं था, और इसीलिए मैंने ये ठान लिया कि अब जिंदगी बनानी है, नाम बनानी है, पैसा कमाना है, और मैं बन गया एक सेल्समैन। गया मैं यूरेका फोर्ब्स बोल के कंपनी में डोर टू डोर सेल्समैन बनने के लिए, और वहां पर रिजेक्ट हो गया। एक होता है वो लोग सिलेक्ट करते हैं अगर आप अच्छे हैं, अगर आप रिजर्व, वो लोग रिजर्व में रखते हैं अगर आप ठीक ठाक हैं, और आपको रिजेक्ट करते हैं अगर आप एकदम बिल्कुल you know अनाड़ी टाइप के दिखते हैं। और you know घर घर में जाके वो 18 किलो का सूटकेस लेके बेचने का काम मुझे जब देखा उन्होंने रिजेक्ट कर दिया। फिर पता चला कि रिजेक्टेड कैंडिडेट्स को लोग ले रहे थे, तो हमारा नंबर लग गया। और इस तरह से मैं यूरेका फोर्ब्स में ज्वाइन किया as a front line salesman. 18 kilo का सूटकेस लेके घर घर में जाता था और उस जमाने में यूरेका फोर्ब्स में 3500 लोग काम करते थे। National average in a month of a sales person was four, चार वैक्यूम क्लीनर आपका नेशनल एवरेज था। अगर आपने आठ बेच दिया तो आपका जो बॉस है, इमीडिएट बॉस है, वो आपको एक उडुपी रेस्टोरेंट में लेके खाना खिलाता था। अगर आपने आठ से बारह, बारह या पंद्रह के करीब, you know बारह के करीब बेचा तो आपका रीजनल मैनेजर आपको ले जाता था और बढ़िया सा रेस्टोरेंट में खाना खिलाता था। और अगर आपने चौदह या सोलह बेच दिया तो अखिल मार्फत या हमारी कंपनी का you know managing director अपने स्टैंडर्ड 2000 रोवर कार में उस जमाने का सबसे एक्सपेंसिव गाड़ी में आके वो तुम्हें ज्वेल ऑफ इंडिया में ले जाता था और तुम्हें जो खाना चाहिए, जो पीना चाहिए वो देता था तुम्हारे को। इस तरह से मैंने फोर्थ ऑफ अक्टूबर 1985 को यूरेका फोर्ब्स ज्वाइन किया। पाँच दिन के ट्रेनिंग के बाद 11 अक्टूबर को मैं निकला और 20 दिन बचे हुए थे, मैंने 26 वैक्यूम क्लीनर भेज दिया और मैं बन गया इंडिया का नंबर वन सेल्समैन। तो मुझे भी लगा ये फ्लूक में हुआ, सबको लगा ये फ्लूक में हुआ। अगले महीने मैंने 32 वैक्यूम क्लीनर बेचे, उसके बाद 33, उसके बाद 36, उसके बाद 37, 39, 41, 43, लेकिन मैंने जिंदगी में कभी पिछले महीने से कम नहीं बेचा। और फिर मैं बन गया ग्रुप लीडर, चार लड़के मेरे साथ थे। उसके बाद मैं बन गया supervisor, number one group leader बना, नंबर वन सुपरवाइजर बना, नंबर वन सेल्समैन बना, इंडिया का नंबर वन ब्रांच मैनेजर बना 140 ब्रांच मैनेजर्स में। पहली बार यूरेका फोर्ब्स में 200 सेल हमने किया था, 300 सेल हमने किया था, 400 सेल हमने किया था, 500 एज ए ब्रांच मैनेजर हमने किया था। इस तरह से हमने रिकॉर्ड बनाए। And in about eight and half years, ten promotions, I was the youngest, fastest growing और richest employee in the history of Eureka Forbes, you know. और फिर मैं ज्वाइन किया रियल वैल्यू सीज फायर बोल के कंपनी, वहाँ पर डीजीएम था, फिर जीएम बना। उसके बाद मैं टीम प्रोडक्टिविटी बोल के कंपनी में मैं वहाँ का वाइस प्रेसिडेंट था और वहाँ का डायरेक्टर बन गया। इस तरह से मैं 15 साल नौकरी करने के बाद मैंने पिछले 19 साल पहले स्मार्ट बोल के ट्रेनिंग कंपनी शुरू की और आज स्मार्ट दुनिया की जानी मानी और बहुत ही powerful entrepreneur training consulting coaching company बन चुकी है। मुझे याद है, you know, मेरा पहला इनकम था पाँच सौ रुपये। तब मैंने लक्ष्य रखा कि मुझे पाँच हज़ार महीने का कमाना है। भागा भागा भागा, मैं पाँच हज़ार कमाया। जब मैं पाँच हज़ार कमाता, मैंने लक्ष्य रखा मुझे पचास हज़ार महीने का कमाना है। जब मैं पचास हज़ार कमाता था, मैंने लक्ष्य रखा कि मुझे एक लाख कमाना है। इस तरह से मैंने दो लाख, तीन लाख, पाँच लाख का लक्ष्य रखा कि मैं, मैं महीने में पाँच लाख रुपया कमाऊंगा। जब मैं पाँच लाख रुपया कमाता तब मैंने कहा ये महीने का कार्यक्रम अपने से नहीं होने वाला है, अभी मेरे को दिन का चाहिए। तो फिर मैंने दिन का तीन हजार रुपया लेने चालू किया, दस हजार, पचास हजार, पाँच लाख दिन का मैं लेता था। तब मैंने कहा अब दिन का भी मेरे को काम नहीं करना, अब मुझे घंटे का पैसा चाहिए। और इस तरह से आज मैं एक या दो घंटे के लिए साढ़े सात से नौ लाख रुपया लेता हूं और आज मैं इंडिया का सबसे पावरफुल और दुनिया का जाना माना ट्रेनर माना जाता हूं।
मुझसे लोग पूछते हैं कि नायर साहब फॉर्मूला क्या है, ये सक्सेस के पीछे फॉर्मूला क्या है? सिंपल बात है, फॉर्मूला यही है, सक्सेसफुल लोगों में और अनसक्सेसफुल लोगों में फर्क सिर्फ इतना है कि सक्सेसफुल लोगों ने वो करने की आदत डाली जो एवरेज और अनसक्सेसफुल लोगों को करने को अच्छा नहीं लगता। मुझे भी सुबह उठने को अच्छा नहीं लगता, आपको भी सुबह उठने को अच्छा नहीं लगता, लेकिन मैंने सुबह उठ उठ के उठ उठ के उठ उठ के उठने की आदत डाल दी। आपको भी पढ़ने की आदत नहीं अच्छी लगती है, मुझे भी पढ़ना अच्छा नहीं लगता, लेकिन रोज दो घंटे पढ़ पढ़ के पढ़ पढ़ के मैंने पढ़ने की आदत डाली। इस तरह से चैलेंज लेने की आदत डाली, इस तरह से बड़ा सोचने की आदत डाली, इस तरह से बड़ा गाड़ी, बड़ा गाड़ी, घर, इस तरह से एक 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 करके लक्ष्य मैंने रखा और हर लक्ष्य को मैंने डेट डाला और इस तरह से वो सब किया जो मुझे अच्छा नहीं लगता। मुझे सुबह उठने को अच्छा नहीं लगता, मुझे पढ़ने को अच्छा नहीं लगता, लेकिन मैंने वो सब किया क्योंकि मेरा दिमाग में एक बात बैठ गया कि जब जब आप वो करेंगे जो आपको अच्छा नहीं लगता, तब तब आपको वो मिलेगा जो आपको चाहिए। और आपको क्या चाहिए? आपको घर चाहिए, आपको, आपको बंगला चाहिए, आपको पैसा चाहिए, आपको रुतबा चाहिए, आपको पोजीशन चाहिए। तो जब जब आप वो करेंगे जो आपको अच्छा नहीं लगता, तब तब आपको वो मिलेगा जो आपको चाहिए। और you know आपको बनानी पड़ेगी वो सब आदतें जो आपको अच्छा नहीं लगता। मैंने वो सब आदतें डाली जो मुझे अच्छा नहीं लगता, और आज मैं ये समझ चुका हूं कि हमारा जो फ्यूचर है वो हमारी आदतें हैं। जानबूझ के अच्छी आदतें अगर हमने डेवलप नहीं किया तो अनजाने में बुरी आदतें लग जाएगी। जानबूझ के बड़ा सोचने की आदत नहीं डालोगे तो अनजाने में छोटा सोचने की आदत लग जाएगी। जानबूझ के बड़ा काम नहीं करोगे तो छोटा काम करने की आदत लग जाएगी। जानबूझ के लगातार चैलेंज लेने की आदत नहीं डालोगे तो अनजाने में you know challenge ना लेने की आदत लग जाएगी। और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये सब के पीछे ये जुनून पैदा कैसे हुआ। मुद्दा ये उठता है कि जुनून इसलिए पैदा हुआ क्योंकि आज से करीबन 35 साल पहले you know मेरे you know वहाँ पर जब्ती का नोटिस आ गया था, मेरे घर में जब्ती का नोटिस आ गया था क्योंकि 18 महीने से हाउसिंग बोर्ड में हमने पैसा नहीं दिया। डॉक्टर आके खड़ा हुआ है, डॉक्टर का कंपाउंडर आके खड़ा हुआ है, नायर साहब पैसे दे दीजिए। किराने वाला आके खड़ा हुआ है, तो पैसे की बड़ी जिल्लत होती थी। कॉलेज में जाने के लिए पैसे नहीं होते थे। मैं you know किस तरह से पैसे कमाता था, मैं अपने दोस्तों का, दोस्त लोग आते थे सिंगापुर से, यहाँ से वहाँ से, तो पैंट पीस लेता था सौ रुपये में, 110 में बेचता था। और किसी ने जूता लाया यासाकी का, वो 160 में लेता था, 170 में। मेरे ख्याल से वहां पर मेरा सेल्स का एक सोच मेरा पैदा हुआ। और इस तरह बड़ी बहन का शादी नहीं हो रहा क्योंकि पैसे नहीं है, छोटी बहन का शादी नहीं हो रहा, पैसे नहीं है, कंपाउंडर आके बैठा हुआ, किराने वाला आके बैठा हुआ, दूध वाला आके बैठा हुआ, न्यूज़पेपर वाला आके, बड़ी गुस्सा थी मेरे को जिंदगी में, मेरे को एक आक्रोश था कि पैसे कमाने हैं, कैसे भी करके इससे बाहर निकलना है। और इसीलिए स्वामीनाथन अय्यर का वो स्टोरी कि अगर तुझे सेल्स में, सेल्स वो लाइन है जहां पर तुझे पांच हजार चाहिए तो पांच हजार मिलेगा, दस हजार चाहिए तो महीने का दस हजार मिलेगा, पचास चाहिए तो पचास मिलेगा, एक लाख चाहिए तो एक लाख मिलेगा, तीन लाख चाहिए तो तीन लाख चले मिलेगा। और इस तरह से मैंने अपने आप को ये किया और पैसे कमाया, बहन का शादी करा, बड़ी बहन का, छोटी बहन का, और सभी टाइप की सुविधाओं को मैंने लाइफ में अचीव किया क्योंकि मैंने अपना लक्ष्य रखा।
और एक बार मेरे को जब समझ में आ गया कि हमारे एफर्ट की वजह से, और मैं कभी भी टाइम और एफर्ट में नहीं बिलीव करता हूं, मैं रिजल्ट में बिलीव करता हूं। Result is, you know, time and effort is not equal to money, result is equal to money. तो मेरा हमेशा ये दिमाग में था कि रिजल्ट को पैदा करने के लिए क्या किया जाए। मैंने हमेशा लगातार अपने गोल बुक को डालने की आदत डाली। सेल्फ इंप्रूवमेंट, रोज रात को मैं लिखता हूं कि आज मैं जिंदगी से क्या सीखा और मैं कैसे इंप्रूव हो सकता हूं। मैं लिखता हूं 21 डे पॉजिटिव फोकस बोल के एक बुक कि आज मैंने पॉजिटिव काम क्या किए, आज मैंने जिंदगी से क्या स्टडी किया। लगातार मैं पढ़ाई लिखाई करता हूं और मेरी जो माली हालत है उसको बदलने का मेरा एक प्रण रहा है और तब से लेके आज तक उसी प्रण पे लगा हुआ हूं। तब से लेके आज तक मैं कंटिन्यूसली वही सब कर रहा हूं जो मुझे अच्छा नहीं लगता। लक्ष्य मैंने तय कर दिया है, डेट मैंने सेट कर दिया है और लगातार एक जुनूनी पागल के माफत जोश के साथ, एंथुजियाज्म के साथ, डिटर्मिनेशन के साथ, डेडिकेशन के साथ, झूठ ना बोलते हुए, काम करते हुए, मेहनत करते हुए, जब तक काम नहीं होता तब तक मैं घर नहीं जाता। एक सेल्समैन की मेरी आदत थी कि जब तक मैं वैक्यूम क्लीनर नहीं बेचूंगा घर नहीं जाऊंगा। मुझे याद है ऐसा एक ही दिन हुआ था, क्योंकि हर दिन मैं बेचता था और मैंने ये डिसाइड कर दिया था बेचूंगा नहीं तो घर नहीं जाऊंगा। रोज अपने रिपोर्ट्स बराबर टाइम पे लिखूंगा, बॉस लोग के पूछने के पहले मैं करूंगा और मैं बनूंगा एक प्रोफेशनल। ना मुझे किसी की गाइडेंस की जरूरत थी, ना मोटिवेशन की जरूरत थी, ना पुश का जरूरत था, ना यादें मेरे को याद दिलाने की जरूरत थी नहीं थी, क्योंकि मैं प्रोफेशनल बन चुका था। मुझे नौकरी नहीं करनी थी, मुझे एक सेल्स प्रोफेशनल बनना था। आप कहां पर हैं, आप क्या कर रहे हैं, आपका बैकग्राउंड क्या है, आपका फादर कौन है, आप लिटरेट है इलिटरेट है, आपको पढ़ाई आपने की नहीं की, आप सब लोग जो मेरे को सुन रहे हैं आप वो सब मकाम पे पहुंच सकते हैं, उस बुलंदियों पे पहुंच सकते हैं, लगातार पहुंच सकते हैं। सिर्फ आपको अपने आप में विश्वास करना है, अपनी काबिलियत पे विश्वास करना है और लगातार अपनी काबिलियत को अपग्रेड करते रहना है, किताबों के थ्रू, ऑडियो के थ्रू, वीडियोस के थ्रू, अच्छे ट्रेनिंग प्रोग्राम, अच्छे गुरुओं के थ्रू, अच्छे दोस्तों के थ्रू। ये सब चीजें अगर आप करेंगे तो आप भी जिंदगी में बहुत जोशीले इंसान बनेंगे और आप एक रोल मॉडल बनेंगे और एक ऑर्डिनरी आदमी से आप एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी आदमी बन जाएंगे, ऐसा मेरा विश्वास है। Thank you very much.
Please इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए, इसके ऊपर कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए जोश टॉक्स को।